सो, आज की इस वीडियो में हम बताएंगे दोस्तों कि किस तरीके से एक mobile फ़ोन से दूसरे mobile फ़ोन में हम net kaise connect कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आप एक फ़ोन से दूसरे फ़ोन में नेटवर्क connect कर पाओगे जिसमें आपका रिचार्ज है और दूसरे फ़ोन में रिचार्ज नहीं है ना, फिर भी आप उसमें net चला पाओगे। तो सबसे पहले दूसरे फ़ोन का जिसमें रिचार्ज है उस फ़ोन से हम connect करके अच्छा खासा net यूज़ कर सकते हैं, यूट्यूब चला सकते हैं, जो भी आप चलाना चाहो चला सकते हो। एक फ़ोन में मेरा net है, एक फ़ोन में नहीं है, तो जिस फ़ोन में नहीं है उस फ़ोन में हम connect करके बताएंगे। तो आप भी इस तरीके से connect कर सकते हैं। वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए, आप भी समझ जाओगे और आप भी यूज़ कर पाओगे। अगर आपका कोई सवाल रहता है तो आप हमसे कमेंट में भी पूछ सकते हैं। दोस्तों देखिए, सबसे पहले जो फ़ोन में रिचार्ज है वो फ़ोन लीजिए एंड उसमें सेटिंग ओपन कीजिए। मैं जो जो कर रहा हूँ सेम टू सेम कीजिएगा। हो सकता है कि आपका घर में किसी फैमिली मेम्बर का फ़ोन हो जिसमें रिचार्ज हो, उस फ़ोन को लेने के बाद आपको सेटिंग में कनेक्शन का ऑप्शन ढूंढ लेना है, कनेक्शन एंड शेयरिंग का। और जैसे आप यहाँ पे कनेक्शन एंड शेयरिंग पे आते हैं, आपको यहाँ पे पर्सनल hotspot का ऑप्शन मिलेगा, पर्सनल hotspot, ओके, इस पे क्लिक करते हैं और ये जो दिख रहा है पर्सनल hotspot, इसको हम ऑन कर देंगे। बस काम कंप्लीट हो गया दोस्तों। बस यही आपको ऑन करना है, जो जिसमें net है ना उसमें ये पर्सनल hotspot ऑन करना है। और ऑन कर देने के बाद इस फ़ोन को हम साइड में रख देते हैं, जहाँ से नेटवर्क अच्छा खासा चलता है वहाँ पे आप रख दीजिए। और जिस जो आपका फ़ोन है जिसमें आप net चलाना चाहते हैं, अपना पर्सनल फ़ोन लीजिए और पर्सनल फ़ोन में आप यूज़ कर सकते हैं उसका net. इसके लिए क्या करना होगा, आपको सिंपल सा जहाँ से आप net ऑन करते हैं वहीं पर आपको wifi का एक ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। wifi वाले ऑप्शन पर आना है और आपको यहाँ पे लॉन्ग प्रेस करके wifi पे लॉन्ग प्रेस करना। ओके, मैं बता रहा हूँ आपको इजीली यहाँ पे लॉन्ग प्रेस कीजिए और ये wifi आपका खुल जाता है। दोस्तों देखिए, wifi खोल लेने के बाद आप इजीली इसमें connect कर सकते हो। जो फ़ोन का आप खोले होंगे वो फ़ोन का नाम शो करेगा। देखो ये वन प्लस इलेवन आ रहा है, वही नाम शो कर रहा है। ईजिली हम इस पर connect कर सकते हैं। हालांकि आपके एरिया में बहुत सारे hotspot खुले रहते हैं जो कि जियो फाइबर वगैरह है, जियो फाइबर भी connect हो सकता है। तो जियो फाइबर छोड़ के अपना wifi पे connect कर लीजिएगा। और connect करने के बाद आप ईजिली यहाँ पे देखो मेरा connect तो हो चुका है। अब हम कुछ भी यूज़ कर सकते हैं, यूट्यूब वगैरह ईजिली ओपन कर सकते हैं। मैं आपको लाइव प्रूफ कुछ चला के भी दिखा देता हूं जिससे आपको समझ में आ जाए, ठीक है। तो दोस्तों आप देख ही सकते हैं कि मेरा connect हो चुका है और यूट्यूब वगैरह सारे कुछ चल रहा है। अगर आपका कोई सवाल, कोई डाउट, कोई क्वेश्चन हो तो हमसे कमेंट में भी पूछ सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.